जिस तरह सम इफ़ और सम इफ़ एस का फंक्शन है, इसी तरह Excel 2010 में COUNTIF और COUNTIFS का फंक्शन है। काउंट बेसिकली हम देख चुके हैं कि काउंट करता है किसी भी क्राइटेरिया को कि कितनी दफ़ा वो अकर कर रहा है आपके शीट के अंदर। तो ये हमारे पास एक एग्जांपल है, हम यूज़ करेंगे COUNTIF। हम ये देखना चाहते हैं कि COUNTIF क्या करता है। COUNTIF बेसिकली हमें ये बताता है कि हमारा अगर सर्टन क्राइटेरिया हो तो कितनी दफ़ा उसकी अकरेंस है उस डेटा पॉइंट की। तो मिसाल के तौर पर हम इस डेटा के अंदर देखना चाहते हैं कि एप्पल्स की अकरेंस कितनी दफ़ा है इन सेल्स में। तो मैं equal to COUNTIF control A, अब मैं रेंज स्पेसिफाई करूँगा, ये मेरी रेंज है और क्राइटेरिया ये है कि एप्पल्स कितनी दफ़ा अकर कर रहा है। ओके कर देता हूँ तो टू, वन, टू, दो दफ़ा अकर कर रहा है। इसी तरह मैं पीचेस के लिए देखना चाहता हूँ तो COUNTIF control A, range मेरी वही होगी और क्राइटेरिया जो है मेरा पीचेस लिख सकता हूँ या इसको सिलेक्ट कर सकता हूँ और ओके, सो सिर्फ एक दफ़ा अकर कर रहा है। तो ये है Excel 2010 में COUNTIF का फंक्शन। जी, तो अभी तक हम Microsoft Excel 2010 में देख चुके हैं COUNTIF फंक्शन क्या होता है और किस तरह यूज़ किया जाता है। अब हम देखेंगे COUNTIFS। COUNTIFS <clears throat> basically SUMIFS की तरह है। इसके अंदर आप मल्टीपल क्राइटेरिया स्पेसिफाई कर सकते हैं और इसके लिए हमारे पास एक टेबल मौजूद है जिसके अंदर हमारे पास सेल्स पर्सन का नाम है, उसके अलावा उन्होंने अपना मुख्तलिफ सेल्स का कोटा जो है वो एक्सीड किया या नहीं किया। तो हम इनको काउंट करना चाहते हैं कि इन्होंने एक्सीड किया है या नहीं किया। तो फ़र्ज़ करें मैं देखना चाहता हूँ कि जो पहला सेल्स पर्सन है उसने एक्सीड किया है या नहीं किया। यस बेसिकली मैंने ढूंढना है कि कितनी दफ़ा उसने एक्सीड किया है। तो उसके लिए मैं equal to COUNTIFS control A और मेरा क्राइटेरिया रेंज जो है वो ये है और मेरा क्राइटेरिया क्या है कि मैंने यस ढूंढना है और मैं ओके कर देता हूँ। तो सिर्फ वन टाइम इन्होंने अपना क्राइटेरिया एक्सीड किया।
इसी तरह मैं लेविटन और बर्क के दरमियान देखना चाहता हूँ, तो उसके लिए equal to COUNTIFS control A, मेरी क्राइटेरिया रेंज बर्क है और क्राइटेरिया क्या है मेरा येस है, और दूसरे केस में क्राइटेरिया जो है वो फिर ये है और क्राइटेरिया रेंज येस है, और मैं ओके करता हूँ तो वन। इन दोनों के दरमियान जो कॉमन है वो येस है एक दफ़ा, इन दोनों ने एटलीस्ट एक दफ़ा जो है ज़रूर अपना कोटा एक्सीड किया है। तो ये है COUNTIFS यूज़ करने का तरीक़ा Excel 2010 में।